हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम Upchar Nuskhe में डेली लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें, जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की हुई सारी वीडियो सबसे पहले देखने को मिलेंगी। E नाम वाले लोग भविष्यफल 2018, करियर, प्यार, जॉब और मनी। भविष्यफल 2018 के अनुसार इस साल आप ऊर्जा से भरे रहेंगे और आपकी कोशिशें बेकार नहीं जाएंगी। सभी क्षेत्र में आपको सफलताएं मिलने की संभावना है। वहीं दूसरी ओर पहले किए गए काम के लिए काफी तारीफ होगी और सम्मान के तौर पर आपकी पदोन्नति भी होगी। साल 2018 के वैदिक ज्योतिष राशिफल के मुताबिक काम के प्रेशर के कारण आपको घर परिवार से दूर रहना पड़ सकता है। अतः इस अवधि में आपको निजी और पेशेवर जिंदगी में तालमेल बिठाकर चलना होगा। इस साल आपकी आर्थिक स्थिति भी बहुत अच्छी रहने वाली है। आय के कई नए स्रोत आपके सामने आएंगे और अगर आप समझदारी पूर्वक फैसले लेते हैं तो बिजनेस में अपार मुनाफे के योग बन रहे हैं। सितारों का कहना है कि E नाम वाले लोगों का साल 2018 में प्रेम जीवन भी शानदार रहने वाला है। कुल मिलाकर साल 2018 E नाम वाले लोगों के लिए बेहद अच्छा रहने वाला है। अब बात करेंगे E नाम वाले लोगों के स्वभाव के बारे में। जिनका नाम E से शुरू होता है वे लोग मौलिक विचारों वाले होते हैं तथा ये अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हमेशा मेहनत करते हैं, जिसका परिणाम भी इन्हें अच्छा ही मिलता है। ये दुनिया में अपनी एक अलग छवि बनाकर चलते हैं। परिस्थिति कैसी भी हो पर खुद को ढालना इन्हें अच्छे से आता है। साथ ही ये दिल के बहुत अच्छे होते हैं। ये कभी किसी के लिए बुरा नहीं सोचते और ना ही बुरा करते हैं। ये किसी भी कार्य को करने से पहले उसकी अच्छे से योजना बनाते हैं। ये बिना सोचे समझे कोई भी कार्य नहीं करते। E नाम वाले लोग बेहद साहसी, स्पष्ट बोलने वाले तथा निडर होते हैं। ये सच बोलने से कभी भी पीछे नहीं हटते हैं। ये लोग नए तरीकों के साथ चलने वाले होते हैं, अर्थात ये समय के अनुसार खुद को बदल लेते हैं। अब बात करेंगे 2018 में E नाम वाले लोगों की शिक्षा के बारे में। साल 2018 में E नाम वाले लोगों की शिक्षा दीक्षा की बात करें तो ये वर्ष आपके लिए शानदार रहने वाला है। पढ़ाई लिखाई में आपका प्रदर्शन अच्छा रहने वाला है। जी हाँ, इस अवधि में पढ़ाई की ओर आपका ध्यान पहले से ज्यादा रहने वाला है और इसके फलस्वरूप आपको परिणाम भी अच्छे मिलेंगे। परीक्षा में आप अच्छे अंक प्राप्त करेंगे और अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में भी सफल होंगे। वहीं दूसरी ओर आपका एडमिशन मनचाहे कॉलेज में होगा। आपके आइडिया में आपका आत्मविश्वास साफ-साफ नजर आएगा और शिक्षक आपके आइडिया को आगे बढ़ाने में आपकी मदद करेंगे। इस दौरान आप नए हुनर को सीखेंगे। इंजीनियरिंग, मैनेजमेंट, चित्रकला और मनोविज्ञान के छात्रों को इस साल निश्चित तौर पर सफलता मिलेगी। बात करते हैं 2018 में E नाम वाले लोगों के प्रेम और विवाह के बारे में। साल 2018 में आपके प्रेम राशिफल की बात करें तो ये बेहद ही अच्छा रहने वाला है। पार्टनर के साथ आपके संबंधों में मधुरता आएगी। पार्टनर के साथ रोमांटिक जगह पर घूमने जा सकते हैं। यदि आप प्यार के बंधन को शादी के बंधन में बांधना चाहते हैं तो ये समय उसके लिए अनुकूल है। वहीं दूसरी ओर साथी के साथ बातचीत के दौरान अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें, क्योंकि इसका बुरा प्रभाव आपके संबंधों पर पड़ सकता है।
अगर आप सिंगल हैं और पार्टनर की तलाश में हैं तो आपकी ये ख्वाहिश भी पूरी होगी। साथी की बातों को सम्मान दें और उनकी इज्जत करें। इस वर्ष प्यार के मामले में E नाम वाले लोग बेहद ही लक्की रहने वाले हैं। बात करेंगे 2018 में E नाम वाले लोगों की जॉब और बिजनेस के बारे में। राशिफल 2018 के अनुसार इस साल कार्यस्थल पर आपको सुखद परिणाम प्राप्त होंगे। सीनियर्स आपके काम की तारीफ करेंगे और सहकर्मी आपके मनोबल को बढ़ाएंगे। इस साल आप सकारात्मक ऊर्जा से लबरेज रहेंगे। इस दौरान आपको अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के कई सुनहरे मौके भी मिलेंगे। सफलता आपके कदमों को चूमेगी और आप पैसे भी खूब कमाएंगे। इस दौरान आप नई नौकरी की तलाश कर सकते हैं या फिर तबादले के बारे में भी सोच सकते हैं। अगर आप लंबे समय से सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो आपको सफलता मिलने के योग भी बन रहे हैं। 2018 में करियर के मामले में कुछ महत्वपूर्ण बदलाव होंगे और सैलरी में भी वृद्धि होगी। अगर बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो निवेश करने से पहले अनुभवी लोगों से सलाह जरूर लें और सोच समझ कर ही पैसा लगाएं। यदि आप अपने कारोबार का विस्तार करना चाहते हैं तो ये समय अच्छा है। विदेशी कारोबार से आपको अच्छा लाभ प्राप्त होने की संभावना है। अब बात करेंगे 2018 में E नाम वाले लोगों की आर्थिक स्थिति के बारे में। भविष्यफल 2018 के अनुसार आपकी आर्थिक स्थिति इस साल अच्छी रहने वाली है। आय के कुछ नए स्रोत आपको मिलेंगे जिससे आपकी आय में वृद्धि होगी। हालांकि आपको अपने खर्चे पर नियंत्रण रखना होगा। अगर इस समय आप पैसे बचाने में सफल होते हैं तो आपकी आज की बचत आपको भविष्य में बहुत काम आने वाली है। जल्द ही आप अपने लक्ष्य तक पहुंचने में कामयाब हो जाएंगे और पैसे भी खूब कमाएंगे। इस साल आप विदेशी व्यापार से मुनाफा कमाएंगे और ये मुनाफा व्यापार के विस्तार में भी आपकी मदद करेगा। हालांकि इस दौरान आपकी स्थिति में कई उतार चढ़ाव भी देखने को मिल सकते हैं, लेकिन पैसों की कमी के चलते आपका कोई भी काम नहीं रुकेगा। आर्थिक लेन देन में थोड़ी सावधानी बरतें। फलादेश 2018 के अनुसार इस दौरान आप इस्पात, कपड़े, ब्यूटी प्रोडक्ट्स, दुग्ध और पर्यटन से जुड़े कारोबार में सफल हो सकते हैं। बिजनेस में अपने से बड़ों की सलाह लें, उनकी सलाह आपकी सफलता की कुंजी साबित होगी। खुद को पहचानें और आगे कदम बढ़ाएं, सफलता आपके कदमों को चूमेगी। अब बात करेंगे 2018 में E नाम वाले लोगों के पारिवारिक जीवन के बारे में। राशिफल 2018 के अनुसार पारिवारिक मामलों में इस साल आपको मिले जुले परिणाम मिलेंगे। काम में व्यस्त होने के कारण परिवार के साथ समय बिताने का समय नहीं मिलेगा, जिसके कारण पार्टनर के साथ मनमुटाव भी हो सकता है। इसलिए आपस में बैठकर आपसे बातचीत से बात का समाधान निकालें। वहीं कार्य की अधिकता के कारण आपको परिवार से दूर भी रहना पड़ सकता है। साथी की मदद करें और लक्ष्य को प्राप्त करने में उनकी सहायता करें। साल 2018 में घर पर किसी शुभ कार्य का आयोजन होगा और धीरे-धीरे परिवार के लोगों के बीच प्यार मोहब्बत भी बढ़ेगी। परिवार के साथ कहीं घूमने की योजना भी बन सकती है, जिससे आप लोगों के आपसी संबंध मजबूत होंगे। आपके साथ साथ परिवार के लोगों का भी झुकाव धार्मिक कार्यों की ओर होगा। वहीं इस साल आपका सामाजिक दायरा भी बढ़ेगा और नए लोगों से संपर्क बनेंगे। माता पिता का सहयोग प्राप्त होगा। वहीं दूसरी तरफ सामाजिक कार्यों के कारण समाज में आपकी इज्जत बढ़ेगी। बात करेंगे 2018 में E नाम वाले लोगों के स्वास्थ्य के बारे में। सेहत के मामले में वर्ष 2018 आपके लिए औसत रहेगा। स्वास्थ्य का ख्याल रखना होगा, नहीं तो आगे चलकर परेशानी हो सकती है। कमजोरी होने की वजह से आप कार्यस्थल पर मन से काम भी नहीं कर पाएंगे। अपने क्रोध पर काबू रखें, नहीं तो कोई महत्वपूर्ण काम खराब हो सकता है।
आपको मोटापा और अनिद्रा की समस्या हो सकती है, अतः नियमित रूप से चिकित्सक की सलाह लें। साथ में योग, व्यायाम और ध्यान भी करें। आपके लिए बेहतर होगा कि किसी शांत जगह पर घूमने जाएं और नियमित रूप से योग करें। दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई सभी जानकारियां पसंद आई हो तो हमारे चैनल Upchar Nuskhe को आज ही सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट जरूर करें।